हेलो दोस्तों, कैसे हो? तो दोस्तों आज के इस नई वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूँ। दोस्तों आज के वीडियो में लोग बात करने वाले वनडे सीरीज के फर्स्ट मैच के बारे में, जो कि होने वाला है England women's versus India women, इन दोनों Teams के बीच में। दोस्तों ये मैच आज दोपहर को साढ़े तीन बजे स्टार्ट होगा। वेन्यू होने वाला है काउंटी ग्राउंड ब्रिस्टल में। तो दोस्तों फर्स्ट मैच मतलब जो test match हुआ था वो सेम वेन्यू पे होने हुआ था, तो आपको पता ही होगा। और उस मैच में जो प्लेयर्स खेले थे वही प्लेयर्स आपको मैक्सिमम इस मैच में खेलते हुए दिखने वाले हैं। तो वीडियो पे बने रहना, because test match आपको पता ही वन साइड रहा था हमारे लिए, वन साइड जीते थे हर प्लेटफॉर्म पे, और यही कुछ हम लोग वनडे सीरीज में भी करने वाले हैं। तो बिल्कुल वीडियो को मिस नहीं करना है। आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले करोगे क्या, Telegram Channel से अगर ज्वाइन नहीं हुए हो तो जल्दी से ज्वाइन हो जाओ, because YouTube आपको हमसे मिलाता है, बट Telegram Channel से अगर ज्वाइन हो जाओगे तो आप लोग हमेशा हमारे टच में रहोगे। और you can ask anything, अगर आपको कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी क्यूरी हो रिलेटेड फैंटेसी, आप मुझे पूछ सकते हो, मैं आपके क्वेश्चन का बहुत ही जल्दी से रिप्लाई कर देता हूँ। तो Telegram Channel से ज़रूर ज्वाइन हो जाना, लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगी। बढ़ते हैं दोस्तों आगे। सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है पिच रिपोर्ट, उस पर बात करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एक रिसेंटली मैच हुआ था, जो डोमेस्टिक टूर्नामेंट चल रहा है रिचल हेवोई ट्रॉफी इंग्लैंड में, उसका एक मैच हुआ था यहाँ पे। तो उसमें अगर देखोगे फर्स्ट इनिंग में बने थे 291 रन्स, ठीक है, और सेकंड इनिंग में बने थे 295 रन्स, तो चेस कर लिया था टोटल 291 का टोटल चेस हो गया था। पूरे मैच में फास्टर्स को 10 विकेट्स थी, स्पिनर्स को 5 विकेट्स रही थी, ठीक है। उस मैच में कौन कौन खेला था, हेदर नाइट खेली थी, उसमें नाइन्टी वन बन, बनाए थे, ठीक है। और उसके बाद एना श्रुबसोले खेली थी, उन्होंने 61 रन बनाए थे प्लस तीन विकेट्स निकाली थी। सोफी एक्लेस्टन खेली थी, उसने 37 रन बनाए थे और तीन विकेट्स निकाली थी। तो ये तीन प्लेयर्स खेलती हुई दिखी थी उस मैच में, और तीनों का परफॉर्मेंस बहुत अच्छा रहा था, ठीक है। तो पिच मेरे हिसाब से यहाँ पे फ्रेश देखने को मिलेगी, न्यूट्रल देखने को मिलेगी। बैट्समैन यहाँ पे अच्छा कर सकते हैं, बट जैसे जैसे गेम आगे जाएगा स्पिनर्स भी यहाँ पे गेम में आएंगे। और जो लिसा स्थालेकर एक फॉर्मर क्रिकेटर है और अभी कमेंटेटर है, उन्होंने भी एक preview में बताया कि यहाँ पे आपको हाई स्कोर मैच देखने को मिल सकता है। तो देखते हैं क्या ही होता है, बट जितनी इन्फॉर्मेशन मिली उस हिसाब से एक, एक आपको हाई स्कोर मैच देखने को मिल सकता है। एवरेज स्कोर आप लोग 250 के ऊपर मान के चल सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों अब हम लोग बात करेंगे इंग्लैंड वुमेन्स की सबसे पहले। तो कुछ इस तरीके से इनकी प्लेइंग इलेवन रहेगी, क्या चेंजेस हो सकते हैं इस प्लेइंग इलेवन में। देखो ये टॉप फाइव तो मेरे हिसाब से कंफर्म खेलेंगे, कैथरीन ब्रूंट हंड्रेड परसेंट खेलेंगे, सोफिया एक्लेस्टन हंड्रेड परसेंट खेलेंगी, सारा ग्लेन हंड्रेड परसेंट खेलेंगी, सोफिया डंकले और मेरे हिसाब से यहाँ पे है नीचे फ्रान विल्सन, ठीक है, यहाँ पे फ्रान विल्सन है और या सोफिया डंकले, दोनों में से कोई एक खेलेगा। जो लास्ट वनडे सीरीज हुई थी उसमें फ्रान विल्सन खेली थी, बट वहाँ पे उतना बढ़िया परफॉर्मेंस नहीं रहा था। सोफिया डंकले का फॉर्म भी बहुत बढ़िया है, test match में रन बना के आई है, तो मुझे लगता है कि सोफिया डंकले को चांस दिया जाएगा। उसके अलावा लास्ट सीरीज में आन्या श्रुबसोले को चांस नहीं मिला था, फ्रेया डेवियस को चांस मिल रहा था, तो आन्या श्रुबसोले के जगह पे आपको फ्रेया डेवियस भी खेलती हुई दिख सकती है। तो ये कुछ आपको चेंजेस शायद होते हुए दिखे, बाकी तो मुझे मैं नाइन्टी परसेंट यही प्लेइंग इलेवन लग रही है।
बात कर रहे हैं दोस्तों सब प्लेयर्स के रिसेंट स्टैट्स, ओवरऑल स्टैट्स, ठीक है। तो आपको रिसेंट स्टैट्स मतलब पिछले चार पांच मैचेस के स्टैट्स आपको मैं प्रोवाइड करूंगा, वो ज़्यादा मैटर करेंगे ओवरऑल स्टैट्स, ओवरऑल स्टैट्स से, तो रिसेंट स्टैट्स पे ज़्यादा फोकस करोगे। लॉरेन विनफील्ड हिल, ठीक है, ये भी विकेट के विकेट कीपर वुमन है, बैट्सवुमन है, बट मोस्टली विकेट कीपिंग तो नहीं करेगी। अगर आपको इनके पिछले चार मैचेस देखोगे, one one zero run, two run, seven run और थर्टी फाइव रन, ठीक है। और ओवरऑल आप लोग वनडे के मैचेस इनके आप लोग स्टैट्स चेक कर सकते हो। रिसेंटली इनका फॉर्म बहुत अच्छा रहा है, ओपन करेगी, बहुत बढ़िया डिफरेंशियल पिक है, जरूर ट्राई करोगे। टैमी ब्यूमंट, इनका रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छा है, सिक्सटी सिक्स तो इन्होंने बनाई थी बनाई थे test match में, उसके अलावा जो तीन डोमेस्टिक मैचेस खेले थे उसमें भी इन्होंने रन बनाए थे, तो ओवरऑल इनका बहुत बढ़िया फॉर्म है। एवरेज देखो पूरे टीम में, मतलब पूरे इंग्लैंड के टीम में सबसे अच्छा एवरेज टैमी ब्यूमंट का है, फोर्टी फाइव का एवरेज, वो भी सेवेंटी फोर मैचेस में, तो समझ सकते हो, ठीक है। हेदर नाइट, इनका फॉर्म भी अच्छा रहा था, test match में 95 रन बनाए थे, प्लस तीन विकेट्स निकाली थी। तीन डोमेस्टिक के मैचेस इन्होंने खेले थे, ठीक है। तीनों डोमेस्टिक के मैचेस में अगर बात करें तो 91 तो सेम ग्राउंड पे उन्होंने बनाए थे, फिर 59 एक विकेट, 73 रन जीरो विकेट, तो ओवरऑल बहुत अच्छे फॉर्म में, ठीक है। नटले सिवर, इनका फॉर्म थोड़ा अच्छा नहीं रहा था, जो डोमेस्टिक टूर्नामेंट चल रहा था तीनों मैचेस में ये फ्लॉप रही थी विथ बैट, विथ बॉल सिर्फ एक मैच में इनको दो विकेट्स मिले थे, बाकी दो मैचेस में विकेट्स नहीं थे, बट प्रैक्टिस test match में इन्होंने फोर्टी टू रन बनाए और तीन विकेट्स निकाली, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है, बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है, थोड़ा फॉर्म का कंसर्न है, बाकी बहुत बढ़िया प्लेयर है। सेवेंटी मैचेस में ऑब्वियसली दो हज़ार के करीबन रन है, थर्टी नाइन का एवरेज है, फोर्टी नाइन विकेट्स इनके नाम पे है। एमी जोन्स, इनका फॉर्म भी अच्छा है, जरूर test match में एक ही रन बना पाई थी, बट डोमेस्टिक के जो इन्होंने तीन मैचेस खेले थे उसमें एक में one one four run, one sixty three run और पाँच रन बनाए थे, तो बहुत अच्छे फॉर्म से आ रही है। सोफिया डंकले, इनका फॉर्म भी बहुत बढ़िया है, one zero four run, zero run, ninety two run और test match में सेवेंटी फोर की पारी, ठीक है, बहुत बढ़िया डिफरेंशियल पिक। कैथरीन ब्रून की बात करें तो इन्होंने जो डोमेस्टिक मैचेस खेले थे तीन, उसमें इनके नाम पे थे नाइन विकेट्स, ठीक है, तीन मैच में nine wickets, forty three highest score, और test match में इन्होंने दो विकेट्स निकाली थी। बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस नहीं रहा था, बट वहाँ पे पेसर्स को वैसे भी ज़्यादा विकेट्स नहीं मिली थी, पिच कुछ इस तरीके की थी। बाकी ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है बिकॉज ये डेथ में बॉलिंग करेगी। आन्या श्रुबसोले की बात करें, इनका फॉर्म बहुत अच्छा है, इसी ग्राउंड पे इन्होंने सिक्सटी वन प्लस तीन विकेट्स निकाले थे। बाकी मैचेस में भी इनकी बॉलिंग अच्छी रही थी, एक विकेट, एक विकेट, फोर्टी सेवन रन, ठीक है, और सत्तर मैचेस में इनके नाम पे नाइन्टी विकेट्स है। सारा ग्लेन की अगर बात करें तो इनका फॉर्म भी अच्छा है, डोमेस्टिक मैच के स्टैट्स देखो तो सेवेंटी वन रन एक विकेट, सेवन रन दो विकेट, फोर्टी रन एक विकेट और टू विकेट, तो ओवरऑल बहुत अच्छे फॉर्म से आ रही है, बैटिंग कर लेती है, right arm leg break spin bowling कर लेती है। वनडे में छः मैचेस में इनके नाम पे ग्यारह विकेट्स, तो लगभग हर मैच में दो विकेट्स निकाल लेती है। सोफिया एक्लेस्टन ऑब्वियसली बहुत इंपॉर्टेंट, आठ विकेट test मैचेस में इन्होंने निकाले थे और प्लस डोमेस्टिक में भी अगर देखोगे आठ विकेट्स निकाल के आई तीन मैच में और सेम वेन्यू पे थर्टी सेवन रन बनाए थे और तीन विकेट्स निकाले थे, ठीक है। नताशा फेरन देखोगे इनके पिछले तीन मैच में नाइन विकेट्स है, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, left arm left arm medium bowling कर लेती है। एमिली आर्लोट, इनका भी रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छा रहा था, डोमेस्टिक सर्किट में। तो अगर ये खेले डिफरेंशियल प्लेयर का काम करेगी। मैडी विलियर्स ने तीन विकेट्स निकाले थे दो मैच में। कैटे क्रॉस इनका फॉर्म भी ठीक रहा था, इनको मिली थी पा सॉरी आठ विकेट्स, ठीक है, देख के चलोगे। फ्रान विल्सन देखोगे तो पिछले तीन मैचेस में एक फिफ्टी लगा के आई है। फ्रेवा डेविस ने पिछले चार मैचेस में तीन विकेट्स निकाले हुए, ठीक है। तो इनमें से अगर कोई भी खेलता हुआ दिखे ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना। दोस्तों अब हम लोग बात करेंगे इंडिया वुमेन्स की। तो कुछ इस तरीके से दोस्तों इनकी प्लेइंग इलेवन रहेगी, ठीक है। मोस्टली देखो अगर आप लोग देखोगे तो तानिया भाटिया तक या फिर आप लोग झूलन गोस्वामी तक यही प्लेइंग इलेवन रहेगी। बस दो प्लेयर्स पे मुझे डाउट है, राधा यादव और पूजा वस्त्रकर, यहाँ पे चेंजेस हो सकते हैं। देखो राधा यादव ने अब तक एक भी वनडे मैच नहीं खेला है, मैक्सिमम टी ट्वेंटी मैचेस ही खेले हैं, बट यहाँ पे डेब्यू कर सकती है। तो राधा यादव या फिर एकता बिष्ट, दोनों में से कोई एक खेला, दोनों लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है। टीम या, या तो दोनों को खिला सकती है फिर किसी एक को खिला सकती है, ठीक है। अगर दोनों को खिलाएगी तो फिर पूजा वस्त्रकर नहीं खेलेगी। अगर टीम दोनों में से कोई एक ही खिलाती है तो या तो पूजा वस्त्रकर खेलेगी फिर, या तो फिर यहाँ पे अरुंधति रेड्डी खेलेगी। तो ये कुछ चेंजेस आपको देखने को मिल सकते हैं। बात करते हैं दोस्तों स्टैट्स की, तो पिछले कुछ मैचेस के स्टैट्स प्लस ओवरऑल स्टैट्स आपके सामने है। तो स्मृति मंधाना ऑब्वियसली 78 की पारी खेली थी इन्होंने टेस्ट में। बाकी डोमेस्टिक सॉरी सॉरी जो पिछले चार पाँच मैचेस थे वहाँ पे एक 80 रन की पारी आई थी, बाकी मैचेस में कुछ ज़्यादा नहीं कर पाई थी, बट ऑब्वियसली बहुत इंपॉर्टेंट पे प्लेयर है। शेफाली वर्मा का फॉर्म बहुत बढ़िया रहा था, अगर देखोगे तो तीन पिछले वनडे मैच सॉरी ये टी ट्वेंटी मैचेस रहे थे वहाँ पे रन बने थे, प्लस test matches में रन, test match में दोनों इनिंग्स में रन बना के आई है, तो ओवरऑल बहुत अच्छा फॉर्म है। पूनम राउत का बहुत अच्छा फॉर्म रहा है पिछले कुछ समय से, वनडे मैचेस देखो इनके पिछले कुछ वनडे मैचेस बहुत अच्छा फॉर्म है, test match में एक थर्टी नाइन की पारी खेली थी, तो ओवरऑल अच्छे फॉर्म से आ रही है। मिथाली राज, अगर आप लोग test match देखोगे तो दो रन और चार ही रन बनाए, मतलब दो इनिंग्स में ओनली छः रन, बट ना इनके पिछले चार वनडे मैचेस देखो fifty run, thirty six run, forty five run, seventy nine run. She is a most consistent bats batswoman और फिफ्टी वन का एवरेज इनका अपना करियर का दो सौ चौदह मैचेस में, तो बहुत मतलब बहुत मुश्किल होता है, तो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगी। इनका सिलेक्शन बहुत कम है हर प्लेटफॉर्म पे, बहुत बढ़िया प्लेयर आपके लिए रह सकते हैं ग्रैंड लीग में। हरमनप्रीत कौर, इनका फॉर्म ना बहुत बढ़िया नहीं रहा है पिछले बहुत समय से, test match में सिर्फ बारह ही रन बनाए, ठीक है। और जो इन्होंने एक पारी खेली थी इंग्लैंड में वर्ल्ड कप में, वर्ल्ड कप में जो पारी खेली थी दो तीन साल पहले 170 प्लस रन की पारी ऑस्ट्रेलिया के सामने सेमीफाइनल में, उस इनिंग के बाद हरमनप्रीत कौर की बहुत अच्छी पारी नहीं आई है। ये स्ट्रगल किया है पिछले दो तीन साल में हरमनप्रीत कौर ने। बॉलिंग भी कर लेती, एक एक्स्ट्रा फैक्टर है, बट मोस्टली बैटिंग से पॉइंट देती, अगर चलेगी ना बहुत ही बढ़िया खेलती है, बाकी फॉर्म थोड़ा सा इशू चल रहा है, ठीक है। दीप्ति, दीप्ति शर्मा की बात करें, इंपॉर्टेंट फैक्टर रहेगी, test match में 54, 29 और तीन विकेट्स निकाले थे। पिछले चार वनडे मैच उतने अच्छे नहीं गए, but still she is very important because off break spin bowling भी कर लेती है। तानिया भाटिया की बात करें तो मोस्टली आपको बॉलिंग से पॉइंट देगी, बैटिंग करना जानती है ऑब्वियसली, बट मोस्टली बॉलिंग से, सॉरी सॉरी विकेट कीपिंग से ही पॉइंट देती है, ज़्यादा बैटिंग करती नहीं है, ठीक है। और 44 इन्होंने test match में बनाए थे, पिछले चार मैचेस में 56 का इनका हाईएस्ट स्कोर रहा है। अगर देखोगे 15 वनडे मैचेस खेले जिसमें 121 रन सिर्फ इन्होंने बनाए। इसी वजह से मैं आपको बोला कि बैटिंग से ज़्यादा रन नहीं, पॉइंट्स नहीं देती है, मोस्टली आपको विकेट कीपिंग से पॉइंट दे सकती है। शिखा पांडे की अगर बात करें तो इनके पिछले तीन चार मैचेस देखो, 2018 के बाद इन्होंने कोई भी वनडे इंटरनेशनल मैच नहीं खेला है। डोमेस्टिक सर्किट में तीन विकेट्स निकाले इन्होंने पिछले चार पाँच मैचेस में, और test match में इनको एक भी विकेट नहीं मिला था। बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों दे सकती है। और ओवरऑल स्टैट देखो 52 मैचेस में इनके नाम पे 73 विकेट्स है, तो विकेट टेकर है। झूलन गोस्वामी के पिछले कुछ मैचेस देखोगे तो यहाँ पे four wicket, two wicket, two wicket और एक विकेट इन्होंने निकाला था test match में। बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है, हाईएस्ट विकेट टेकर है वुमेंस क्रिकेट में, ठीक है। वनडे से वनडे की अगर बात करें 233 विकेट्स। राधा यादव के पिछले तीन मैचेस देखोगे तो दो विकेट्स इनके नाम पे है, ठीक है। एक ही one day match I think इन्होंने खेला जहाँ पे इनको एक भी विकेट नहीं है। पूजा वस्त्रकर की अगर बात करें तो इनके पिछले चार डोमेस्टिक मैचेस देखो, सिक्सटी सिक्सटी सिक्स एक विकेट, फोर्टी एक wicket, twenty eight run zero wicket, forty eight two wickets और test match में बारह बारह और एक विकेट। तो ओवरऑल देखोगे तो बैटिंग भी अच्छी कर लेती है, बॉलिंग भी अच्छी कर लेती है, बट इन्होंने वनडे इंटरनेशनल में छः मैचेस खेले, इनके नाम पे एक भी विकेट नहीं है। 2018 के बाद फर्स्ट टाइम आपको वनडे इंटरनेशनल खेलती हुई दिखेगी। बेंच पे जो जेमिमा रॉड्रिगेज है, थोड़ा फॉर्म का कंसर्न है, पिछले तीन इनिंग्स देखो टोटली फ्लॉप रही थी, थोड़ा इशू है, बहुत क्लास प्लेयर है बट फॉर्म उतना अच्छा नहीं है। प्रिया पुनिया का फॉर्म अच्छा है, ठीक है। तो देख, देख के चलोगे वनडे के सात मैचेस में थर्टी सेवन के एवरेज से इन्होंने अब तक रन बनाए हैं। इंद्रानी रॉय डोमेस्टिक में हंड्रेड लगा के आई, एटी सिक्स की पारी खेल के आई, ये भी विकेट कीपर बैट्समैन है। हो सकता है कि टीम तानिया भाटिया के जगह पे इंद्रानी रॉय को चांस दे दे, ठीक है, और डेब्यू कर सकती है। अरुंधति रेड्डी दो मैच में तीन विकेट से डोमेस्टिक में। एकता बिष्ट की अगर बात करें तो अगर आप लोग देख सकते हो पिछले कुछ matches two wickets, two wicket, four wicket, one wicket, one wicket, तो हो सकता है कि टीम इनको खिलाए। स्नेह राणा की बात करें डोमेस्टिक मैचेस तीन wickets, fifty seven run, zero wicket, twenty seven run, zero wicket, और जो test match हुआ था वहाँ पे thirty four run, three wickets, sorry sorry ये भी डोमेस्टिक के ही स्टैट्स है, थर्टी फोर और थ्री विकेट्स, और ये test match के स्टैट्स है एटी रन और फोर विकेट, ठीक है। और वनडे इंटरनेशनल में सात मैचेस में इनके नाम पे सात विकेट्स है। पूनम यादव बहुत ही बढ़िया प्लेयर है, पचास मैचेस में इनके नाम पे सेवेंटी टू विकेट्स है, बट पिछला कुछ समय उनके लिए उतना अच्छा नहीं रहा है, पिछला एक डेढ़ साल, ठीक है। और चार मैच में इनके नाम पे पिछले चार मैचेस में एक भी विकेट नहीं, एक भी विकेट नहीं, यही थोड़ा इशू है, बाकी बॉलर बहुत अच्छी है। दोस्तों अब हम लोग बात करेंगे हेड टू हेड स्टैट्स। तो मैं हेड टू हेड स्टैट्स कौन से लेके आया हूँ, जब इंग्लैंड में मैचेस हुए हैं वही मैचेस मैंने कंसिडर किए, इंडिया वाले मैचेस कंसिडर नहीं किए हैं, बिकॉज इंडिया और इंग्लैंड के पीछे अलग होती है और ये इंग्लैंड में टूर्नामेंट सीरीज चल रही है, तो फिर हम लोग इंग्लैंड के ही स्टैट्स देखेंगे। तो जब इंग्लैंड में मैचेस हुए थे हेड टू हेड तो तब क्या निकल के आया, तो इंडिया की ओर से इंग्लैंड में सबसे ज़्यादा रन बनाए मिथाली राज ने इंग्लैंड के सामने 24 मैचेस में 773 रन, 42 के एवरेज से, जिसमें 94 हाईएस्ट स्कोर है। हरमनप्रीत कौर के स्टैट्स देखो, 10 मैचेस में 335 रन, थर्टी का एवरेज 55 हाईएस्ट स्कोर है, ठीक है। पूनम राउत देखोगे तो इनकी भी बढ़िया स्टैट्स है, नाइन मैचेस में 325 रन 36 के एवरेज से, जिसमें 86 हाईएस्ट स्कोर है, ठीक है। और स्मृति मंधाना ने यहाँ पे चार मैचेस में 196 रन बनाए 49 के एवरेज से, जिसमें हाईएस्ट स्कोर रहा है 90 का। तो स्मृति मंधाना के भी स्टैट्स बहुत बढ़िया इंग्लैंड में। दीप्ति शर्मा ने इंग्लैंड में दो ही मैचेस खेले जिसमें 14 रन बनाए थे, एक ही मैच में बैटिंग मिली थी, एक मैच में बैटिंग नहीं मिली थी। मोस्ट विकेट झूलन गोस्वामी ने यहाँ पे सबसे ज़्यादा विकेट्स निकाली है 22 मैचेस में 20 विकेट्स। बहुत इंप्रेसिव फिर भी नहीं है बिकॉज ऑब्वियसली इंग्लैंड की जो कंडीशन होती है वो पेसर्स को हेल्प करती है, तो एटलीस्ट थर्टी विकेट्स होनी चाहिए थे मेरे हिसाब से, बट ओनली ट्वेंटी विकेट्स है। एकता बिष्ट चार मैच में तीन विकेट से, शिखा पांडे चार मैच में तीन विकेट से और पूनम यादव को इंग्लैंड में दो मैचेस में तीन विकेट से। अभी इंग्लैंड की ओर से हेड टू हेड स्टैट्स, तो हेदर नाइट ने दस मैचेस में ओनली 166 रन बनाए हैं, बहुत इंप्रेसिव नहीं है, अठारह का एवरेज ओनली और 53 हाईएस्ट स्कोर। सेकंड है टैमी ब्यूमोंट, इन्होंने भी नाइन मैचेस में ओनली 162 रन बनाए, 44 हाईएस्ट स्कोर है और 20 का कुछ एवरेज है। कैथरीन ब्रूट ने यहाँ पे 17 मैचेस खेले, 91 रन ओनली और 34 इनका हाईएस्ट स्कोर। नटालिया सिवर ने चार मैचेस में 86 रन बनाए हैं, ठीक है, 51 जिसमें हाईएस्ट स्कोर रहा था। फ्रान विल्सन ने दो मैचेस में 81 बनाए थे जिसमें 81 हाईएस्ट स्कोर रहा था और सेकंड मैच में जीरो पे आउट हुई थी। लॉरेन हिल, लॉरेन विनफील्ड हिल ने तीन मैचेस में 49 रन बनाए 24 के एवरेज से। तो अगर आप लोग देखोगे तो किसी का मतलब अगर फ्रान विल्सन को छोड़ दो तो बाकी किसी का भी स्टार्ट्स उतने अच्छे नहीं इंडिया के सामने इंग्लैंड में, ठीक है। मोस्ट विकेट्स कैथरीन ब्रून को सत्रह मैचेस में 19 विकेट्स है। आन्या श्रुबसोले देखो फोर मैचेस में टेन विकेट्स है, तो ये इंप्रेसिव लगा मुझे। हेदर नाइट टेन मैच में सेवन विकेट्स है। केटे क्रॉस एक मैच में एक ही विकेट है। नेटले सिवर को चार मैच में एक भी विकेट नहीं मिला इंडिया के सामने जब इंग्लैंड में मैचेस हुए हैं, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर्स थे, तो इन पे जरूर ट्राई करोगे, फोकस करोगे। दोस्तों बात करते हैं वेन्यू स्टैट्स की, तो इंडिया ने यहाँ पे एक ही मैच खेला हुआ है, ठीक है, एक ही मैच खेला है। और दोस्तों जो एक मैच हुआ है इस ग्राउंड पे इंडिया का, वो इंग्लैंड के सामने नहीं ऑस्ट्रेलिया के सामने हुआ था 2017 के वनडे वर्ल्ड कप में, और इंडिया वन साइड हारा था उस मैच को। 226 बनाए थे इंडिया ने फर्स्ट इनिंग में और ओपोनेंट टीम मतलब ऑस्ट्रेलिया ने चेस कर लिया था, 227 बना दिए थे आई थिंक दो ही विकेट के नुकसान पे 45 ओवर्स में, ठीक है। तो यही एक मैच हुआ इस ग्राउंड पे। और उस मैच में देखोगे तो पूनम राउत ने 100 लगाया था, 106 की पारी खेली थी। मिताली राज ने 69 बनाए थे, हरमनप्रीत कौर ने 23, शिखा पांडे 7 रन, दीप्ति शर्मा 5 रन और स्मृति मंधाना ने सिर्फ तीन रन बनाए थे। मोस्ट विकेट उसमें से देखो सिर्फ दो विकेट्स गिरी थी जिसमें एक रन आउट था और एक विकेट था जो पूनम यादव ने निकाला था, ठीक है। बाकी किसी भी बॉलर ने विकेट नहीं निकाला था इस ग्राउंड पे, ठीक है। इंग्लैंड की ओर से बात करें तो इंग्लैंड ने यहाँ पे कुछ मैचेस खेले, ऑब्वियसली उनका ही ग्राउंड होगा। तो यहाँ पे टैमी ब्यूमोंट ने सबसे ज़्यादा रन फोर मैचेस में 254 रन 63 के एवरेज में, जिसमें हाईएस्ट स्कोर 148, ये इंप्रेसिव स्टैट्स है। हेदर नाइट फाइव मैचेस में यहाँ पे 159 रन से 39 के एवरेज से। कैथरीन ब्रून को यहाँ पे पाँच मैच में 96 रन से 45 हाईएस्ट स्कोर है। लॉरेन हिल को यहाँ पे फोर मैचेस में 56 रन से 24 हाईएस्ट स्कोर है। नटालिया सिवर, इस ग्राउंड पे नटालिया सिवर के पाँच मैचेस में ओनली 37 रन से 29 हाईएस्ट स्कोर है, तो बाकी चार मैचेस में टोटली फ्लॉप रही है।
फ्रान विल्सन को यहाँ पे तीन मैच में थर्टी फाइव रन से और एमी जोन्स ने यहाँ पे एक ही मैच खेला था जहाँ पे ये जीरो पे आउट हो गई थी, ठीक है। मोस्ट विकेट्स देखोगे तो नटालिया सीवर को इस ग्राउंड पे पाँच मैचेस में सात विकेट से, हेदर नाइट को पाँच मैच में छः विकेट से, अनस श्रुबसोले को पाँच मैच में पाँच विकेट से, कैथरीन ब्रून को पाँच मैच में ओनली तीन विकेट से और कैटे कैटे क्रॉस को एक मैच में इस ग्राउंड पे जीरो विकेट है। अगर आपने पूरा ओवरऑल ऑब्जर्व किया होगा तो इस ग्राउंड पे अगर देखोगे तो पेसर्स को बहुत ज़्यादा विकेट्स नहीं मिली है। ऑब्वियसली स्पिनर पाँच मैच में छः विकेट हेदर नाइट ने निकाली है, बट ये ज़्यादा बॉलिंग नहीं करती है। सोफी एक्लेस्टन ने कोई मैच नहीं खेला, इसी वजह से उनके स्टैट्स यहाँ पे नहीं दिखेंगे आपको। दोस्तों अब हम लोग बनाएंगे स्मॉल लीग की टीम, उसके साथ साथ ग्रैंड लीग के लिए ना बहुत बढ़िया मैच और बहुत बढ़िया डिफरेंशियल पिक्स है जिनका सिलेक्शन ना के बराबर है और वो ग्रैंड लीग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर आपके लिए साबित हो सकते हैं, उस पर भी आप लोग फोकस जरूर करोगे, ठीक है। और क्रेडिट्स के भी बहुत ज़्यादा इशूज़ है इस मैच में, प्लस ऑलराउंडर सेक्शन में इतने सारे प्लेयर्स है कि थोड़ा सा इशू हो रहा है, ठीक है। Wicket keeper section, Amy Jones खेलती हुई दिखेगी, तानिया भाटिया मेरे हिसाब से मोस्टली खेलेगी, इंद्रानी चॉय इंद्रानी रॉय का मे बी डेब्यू हो सकता है अगर टीम कुछ अलग करना चाहती है, जिस तरीके से test match में स्नेह राणा को खिला के किया था, तो ये शायद हो सकता है इंद्रानी रॉय शायद शायद खेल सकती है, ठीक है। बट अभी के लिए हम लोग तानिया भाटिया, एमी जोन्स को कंसिडर करेंगे और टीम में एमी जोन्स को ही लेके चलेंगे स्मॉल लीग में। बात आती है ग्रैंड लीग की, क्या तानिया भाटिया को ग्रैंड लीग में ट्राई करना चाहिए? जरूर दो तीन Teams में ट्राई करोगे, देर इज़ होप कि हो सकता है कि एमी जोन्स जीरो पे आउट हो जाए, जिस तरीके से लास्ट टाइम आउट हुई इस ग्राउंड पे, माइट बी जीरो पे अगर आउट हो जाती है और तानिया भाटिया दस पंद्रह रन बना दे और तानिया भाटिया विकेट कीपिंग से ज़्यादा पॉइंट्स दे दे, तो फिर विकेट कीपर सेक्शन में तानिया भाटिया के ज़्यादा पॉइंट्स रहेंगे, तो ग्रैंड लीग में ये डिफरेंस क्रिएट कर सकता है। तो एक दो Teams में या फिर दो Teams में, तीन Teams में रोटेट कर सकते हो अगर आप लोग ग्यारह बारह Teams के साथ खेलते हो, ठीक है। चलते बैटिंग सेक्शन में, बाकी एमी जोन्स को मैक्सिमम टीम में रखोगे बिकॉज एमी जोन्स का फॉर्म अच्छा है, मैंने स्टैट्स रिसेंटली आपको जस्ट दिखाए, ठीक है। Batting section, Tammy Beaumont, Smriti Mandhana, Shafali Verma, तीनों इंपॉर्टेंट है, तीनों को मैं अपने टीम में रखूंगा, तीनों मैं अपनी टीम में लेके चलूंगा। अब बात आती है नीचे सबसे बढ़िया डिफरेंशियल पिक्स, बिल्कुल अच्छे से फोकस करोगे। मिथाली राज 51 का एवरेज है, इस ग्राउंड पे रन से। पूनम राउत रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छा है, प्लस इस ग्राउंड पे 100 लगाया हुआ है, 106 की पारी खेली हुई है, ठीक है। लॉरेन विनफील्ड हिल ओपन करती है, इनका रिसेंट फॉर्म इनका भी बहुत अच्छा रहा है, ठीक है। ये तीन बहुत बढ़िया डिफरेंशियल पिक्स है बिकॉज ये तीनों टॉप फोर में बैटिंग करती है। Poonam Raut one down, Winfield open, Mithali Raj two down, तीनों बहुत बढ़िया ग्रैंड लीग पिक्स है, तीनों को ट्राई करना, बिल्कुल मिस नहीं करना, तीनों को ग्रैंड लीग में कैप्टन ट्राई कर सकते हो इवन, ठीक है। उसके बाद जेमिमा रॉड्रिगस मेरे हिसाब से नहीं खेलेगी, प्रिया पुनिया नहीं खेलेगी, फ्रान विल्सन, सोफिया डंकले दोनों में से कोई एक खेलेगा, डंकले खेलेगी, ये भी बहुत बढ़िया डिफरेंशियल पिक बनेगी। देखो कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई मत करना बिकॉज बैटिंग ऑर्डर बहुत नीचे, नंबर छः नंबर सात पे आएगी, बट ना रोटेट करके चलोगे कुछ Teams में, ठीक है। अब चलते ऑलराउंडर सेक्शन में, अगेन फिर से बोल रहा हूँ, ये तीन प्लेयर्स आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है ग्रैंड लीग के लिए, इनको मिस मत करना, जरूर रोटेट करना, कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई करना, ठीक है। चलते allrounder section, Heather Knight, Deepti Sharma मेरे लिए सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर्स ऑलराउंडर सेक्शन में, इन दोनों को तो मैं लेके ही चलने वाला हूँ। अब इनके अलावा कहीं ना कहीं क्रेडिट्स के भी इशूज़ है, तो अगर आप मैनेज करना चाहो बिल्कुल कर सकते हो। नटालिया सीवर, देखो इनको ड्रॉप भी कर सकते हो, बट ना सेफ चॉइस से लेके चलो। 80% पब्लिक लेके आने वाली, अगर इनको ड्रॉप करोगे तो क्रेडिट्स के सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगे, बट स्मॉल लीग में लेके चलना पड़ेगा बिकॉज बैटिंग दे देती है, सॉलिड बैटिंग करती है। बिकॉज देखो फॉर्म उतना अच्छा नहीं है, but still she is very good batsman, batsman, batswoman sorry, ठीक है, बैट्सवुमन मुझे बोलना चाहिए। और बॉलिंग देगी आपको 7-8 ओवर तो आराम से दे देगी, और अच्छी बॉलिंग कर रही तो फिर पूरे 10 ओवर बॉलिंग दे देगी, तो उस हिसाब से इंपॉर्टेंट फैक्टर है। हरमनप्रीत कौर ग्रैंड लीग के लिए again very good differential pick, जरूर ट्राई करना, थोड़ी बहुत बॉलिंग करके देगी, ठीक है, और बैटिंग तो आपको पता ही है, फॉर्म उतना अच्छा नहीं है बट स्टिल ट्राई करोगे, इंग्लैंड में खेलना इनको अच्छा लगता है, अच्छा कर सकती है। कैथरीन ब्रूंट, ये देखो कितनी ज़बरदस्त डिफरेंशियल पिक है, बट मुझे कहीं ना कहीं लग रहा है कि मैच स्टार्ट होने तक इनका सिलेक्शन बढ़ जाएगा। इतना कम सिलेक्शन कैथरीन ब्रूंट का नहीं होना चाहिए, इनका सिलेक्शन ऊपर चला जाएगा जैसे जैसे लोग टीम बनाना स्टार्ट करेंगे। मैं अभी के लिए लेके चलूँगा, अगर सिलेक्शन इनका कम ही रहता है तो बहुत बहुत बढ़िया ग्रैंड लीग पिक बनेगी, इवन ग्रैंड लीग में कैप्टन भी ट्राई कर सकते हो। स्नेह राणा, मुझे लगता है कि इनके चांसेस कम है खेलने के। शिखा पांडे, ये भी अच्छी पिक रहेगी ऑलराउंडर सेक्शन में, इसी वजह से इनका सिलेक्शन कम है बिकॉज ऑलरेडी 4 प्लेयर्स पब्लिक लेके जाएगी, तो शिखा पांडे का ज़्यादा चांस नहीं बनेगा। हाँ, कुछ Teams में इनको रोटेट करने की कोशिश करना बिकॉज ये बैटिंग भी कर लेती है और बॉलिंग से भी आपको पॉइंट्स दे सकती है, ठीक है। अभी के लिए कैथरीन ब्रूंट चलते बॉलिंग सेक्शन में। अब बॉलिंग सेक्शन में अगर देखोगे दोस्तों तो सोफी एक्लेस्टन को तो मैं लेके चलूँगा, ठीक है। मुझे अन्या श्रुबसोले भी लेना है, बट दिक्कत क्या है, क्रेडिट्स मेरे पास फिर बचेंगे नहीं, ओनली 8 क्रेडिट्स बचेंगे, और उस सिचुएशन मुझे पूजा वस्त्रकर को ही लेना पड़ेगा, कोई और ऑप्शन है ही नहीं, और हो सकता है कि पूजा वस्त्रकर खेले ही ना, तो ये इशू है। तो मुझे उसी वजह से अन्या श्रुबसोले को ड्रॉप करना पड़ रहा है बिकॉज ऑफ क्रेडिट इश्यूज। तो इसके लिए मैं मुझे यहाँ से मैं राधा यादव फिर एकता बिष्ट दोनों में से कोई एक लूँगा जो भी खेलेगी। मैं अभी के लिए राधा यादव को कंसिडर करके राधा यादव को लूँगा। साढ़े आठ क्रेडिट्स बचते हैं, पूनम यादव ले सकते हो अगर खेलती है, बट मैं ज़्यादा रिकमेंड उनको करने नहीं वाला। सारा ग्लेन, सॉरी सॉरी एकता बिष्ट और राधा यादव अगर दोनों खेल जाएगी तो दोनों ले सकते हो, ठीक है। या फिर यहाँ पे सारा ग्लेन बहुत अच्छी पिक है, मैंने रिसेंट स्टैट्स दिखाए, right arm leg break spin bowling कर लेती है, जरूरत पड़ने पे बैटिंग कर लेती है, तो सारा ग्लेन बहुत अच्छी ऑप्शन। और फास्ट बॉलर में देखोगे कैटे क्रॉस खेल सकती है, ताशा फेरेंट मेरे हिसाब से हंड्रेड परसेंट खेलेगी, इनको ट्राई करना। पिछले 3 मैचेस में इनके नाम पे 9 विकेट्स है, कितने 9 विकेट्स, तो फिर इनको ट्राई कर सकते हो, ठीक है। और इनके अलावा अरुंधति रेड्डी खेलती हुई दिखे तो बिल्कुल ट्राई करोगे। फ्रेया डेविस अच्छी बॉलर है, एमी एरलोट एक अच्छी बॉलर है, एमी एरलोट बैटिंग भी कर लेती है, तो खेलती है तो ग्रैंड लीग में रोटेट करके जरूर चलना। अभी के लिए हम लोग सारा ग्लेन को ही लेके चलेंगे। दोस्तों स्मॉल लीग का कैप्टन वाइस कैप्टन बताने से पहले मैं आपको ग्रैंड लीग के कैप्टन वाइस कैप्टन बता दूं तो देखो ये 7 प्लेयर्स तो मस्ट ट्राई करना है ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन। और जो मैंने आपको बैटिंग सेक्शन में बताए थे Poonam Raut, Mithali Raj, Lauren Winfield Hill, उनको भी आप लोग ट्राई कर सकते हो। बॉलिंग सेक्शन में सोफी एक्लेस्टन एक अच्छी पिक रहेगी, इनको अगर ट्राई करना है कर सकते हो। आन्या श्रुबसोले बैटिंग वो भी कर लेती है, ट्राई कर सकते हो अगर 20 टाइम्स के साथ खेल रहे हो Dream11 पे तो उसको भी ट्राई कर सकते हो, ठीक है। स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टनसी तो देखो Heather Knight, Natalia Sciver, Deepti Sharma और शेफाली वर्मा, इन चारों के साथ मैक्सिमम पब्लिक जा रही है। हेदर नाइट को मैक्सिमम पब्लिक ने कैप्टनसी दी है, बट वाइस कैप्टनसी इन तीनों में गई है। डिफरेंस मतलब तीनों को ट्राई किया हुआ है पब्लिक ने टेन परसेंट के ऊपर, ठीक है। तो किसी के साथ भी जा सकते हो। शेफाली वर्मा हिट और मिस है, चलेगी तो बड़ा करेगी वरना फिर जल्दी आउट हो जाती है। नटालिया सीवर, दीप्ति शर्मा आपको बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों देती है, तो थोड़ा सा यहाँ पे आपको कॉन्फिडेंस मिलता है। अगर बैटिंग नहीं करी तो बॉलिंग से पॉइंट मिल जाएगा, बॉलिंग नहीं करी तो एटलीस्ट बैटिंग से पॉइंट मिलेगा। बट अगर शेफाली वर्मा बैटिंग में फ्लॉप रही तो फिर बात खत्म, ये दिक्कत है। बट अगर चली तो फिर हिट है। तो ये आपकी चॉइस होगी तीनों में से किसको कैप्टनसी देनी है। वाइस कैप्टनसी सॉरी अभी के लिए हेदर नाइट को कैप्टनसी, वाइस कैप्टनसी में दीप्ति शर्मा को देके चलूंगा। I am not hundred percent sure with Deepti Sharma, but देखेंगे फाइनल डिसीजन हम लोग according to toss, according to playing eleven जरूर लेंगे। तो फाइनल टीम के लिए Telegram Channel से जरूर ज्वाइन होना। दोस्तों My11circle पे कोई भी क्रेडिट्स के इश्यूज नहीं थे तो आसानी से टीम बन गई। अभी भी दो क्रेडिट्स बचे हुए, मैंने आन्या सुपसली को अपने टीम में रखा है सारा ग्लेन को ड्रॉप करके। प्लस यहाँ पे एमी जोन्स या फिर फ्रान विल्सन को लेने की कोई इशू नहीं, बिकॉज टैमी ब्यूमन का नाम ही विकेट कीपर सेक्शन में है, तो टैमी ब्यूमन को लिया। बट एमी जोन्स का selection only nine to ten percent है, ज़्यादा से ज़्यादा फिफ्टीन परसेंट तक जाएगा। तो ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना है, एमी जोन्स को कैप्टन भी कर सकते हो, ठीक है। बाकी मैंने यहाँ पे पूनम राउत को लिया है। देखो मिथाली राज या फिर पूनम राउत दोनों में से किसी एक को ले सकते हो, बिकॉज बहुत सारे क्रेडिट्स आपके पास बचे हुए। मैं अभी के लिए पूनम राउत के साथ गया, हो सकता है मैं फाइनल टीम में मिथाली राज के साथ जाऊँ। कैप्टन वाइस कैप्टनसी के सजेशन मेरे वही रहेंगे। बस My11circle पे दिक्कत क्या है, यहाँ पे अगर देखोगे तो पूनम राउत को फोर्ट सॉरी हेदर नाइट को फोर्टी सिक्स परसेंट लोगों ने कैप्टनसी दी है, बट शेफाली वर्मा को भी ट्वेंटी थ्री परसेंट लोगों ने कैप्टनसी दी है, प्लस ट्वेंटी एट परसेंट लोगों ने वाइस कैप्टनसी। तो अगर शेफाली का दिन बहुत अच्छा रहा और हेदर नाइट का उतना अच्छा नहीं रहा तो जो पब्लिक शेफाली को कैप्टनसी दे के आएगी फिर उनका लिए बहुत अच्छा मैच जा सकता है। तो यही रहेगा कि आपका अपोनेंट क्या करके आएगा। बाकी तो मेरे सजेशन वही रहेंगे जो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। फाइनल टीम कहाँ मिलेगी, Telegram Channel पे मिलेगी। Telegram channel is very important, सारे अपडेट्स वहीं पे मिलते हैं और मेरी टीम में चेंजेस जरूर होंगे according to playing eleven, according to toss. तो फाइनल Teams के लिए Telegram Channel से ज्वाइन होना। Telegram Channel की लिंक आपको कहाँ मिलेगी, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी या फिर इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में ही मिल जाएगी। तो लिंक पे क्लिक करोगे Telegram Channel से आप लोग ज्वाइन हो जाओगे। यार दोस्तों वीडियो को लाइक करो, इतने स्टैट्स मैंने आपको दिखाए हैं, head to head stats, venue stats, overall stats, recent चार पांच मैचेस के स्टैट्स, तो आपको सब कुछ पता चल चुका है। तो यार वीडियो को लाइक करोगे तो अच्छा लगेगा। यूट्यूब चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना। नेक्स्ट मैचेस के वीडियोज़ का आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। Thank you so much guys for watching.